जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. तो दोस्तों, फ्रांस भारत के साथ कई सारे और महत्वपूर्ण डील करने के लिए कर रहा है तैयारी। आप सब लोगों को पता ही होगा कि बीते दशक में भारत के बड़े डिफेंस सप्लायर में फ्रांस भी एक प्रमुख देश बन चुका है, जब से फ्रांस और भारत के बीच में राफेल डील हुआ। राफेल डील के बाद अब फ्रांस की तरफ से कुछ अन्य इंडियन आर्म फोर्सेस के डील को भी हासिल करने के लिए प्रयास किया जा रहा है, जिनमें helicopter से लेकर रैडर और ट्रांसपोर्ट aircraft से लेकर एरियल रिफ्यूलर तक शामिल है। और इसी प्रयास में अब फ्रांस के कंपनी Airbus के तरफ से Aero India एयर एग्जीबिशन को एक महत्वपूर्ण जरिए के तहत देखा जा रहा है। Airbus कंपनी की तरफ से हाल ही में यह भी खुलासा किया गया है कि February महीने में दक्षिण भारत के शहर बेंगलुरु में आयोजित इस एग्जीबिशन में Airbus कंपनी द्वारा अपने कई सारे महत्वपूर्ण डिफेंस इक्विपमेंटों का प्रदर्शनी किया जाएगा। हाल ही में Airbus कंपनी की तरफ से जानकारी देते हुए कहा गया है कि Aero India में हॉल नंबर बी में बी टू सिक्स स्टैंड में Airbus कंपनी के display होगा, जहां पे Airbus कंपनी के तरफ से C295 medium transport aircraft के एक scale model के साथ साथ Airbus A330 MRTT मतलब multi-role tanker transport aircraft का भी digital display किया जाएगा। इसके अलावा Airbus कंपनी के तरफ से multi-role helicopter H225M और AS565MBE को भी scale model के तहत display किया जाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Airbus कंपनी के तरफ से इन दोनों helicopter को ही भारत को Offer किया गया है ताकि भारत के जो 123 medium multi-role helicopter और 111 नेवल यूटिलिटी helicopter का टेंडर है उसे हासिल किया जा पाए। जबकि आप सब लोगों को यह भी पता होगा कि Airbus के C295W aircraft को इंडियन एयरफोर्स के ट्रांसपोर्ट aircraft के हिसाब से चुना भी गया है और ऐसे करीबन छप्पन या उससे अधिक एयरक्राफ्टों को India द्वारा खरीदा जाएगा, जिन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल Hawker Siddeley H S seven four seven एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। जबकि हाल ही में आप लोग ये भी सुने होंगे कि India द्वारा छह A three thirty M R T T aerial tanker एयरक्राफ्टों को लीज में Airbus कंपनी से हासिल किया जाएगा ताकि इंडियन एयरफोर्स के एरियल रिफ्यूलर के जरूरत को कंप्लीट किया जा पाए। इसके अलावा Airbus कंपनी की तरफ से अपने S850 Radar को भी display किया जाएगा, जो असल में एक बेहतरीन satellite operated search and rescue radar है। दोस्तों, इन रडारों को Airbus द्वारा digital display के तहत ही प्रदर्शन किया जाएगा। दोस्तों, ये जो रडार है ये एक ही समय में कई सारे हवाई खतरों को भी डिटेक्ट कर सकता है और कई सारे multi-role फंक्शन में भी इस्तेमाल हो सकता है। Airbus कंपनी की तरफ से खाली अपने इक्विपमेंटों के display के लिए Aero India का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, बल्कि भारत में Make in India के तहत ऐसे ही इक्विपमेंटों को बनाने के लिए भी Airbus के तरफ से कई बार कहा जा चुका है। जबकि खबर ये भी है कि Aero India के दरमियान Airbus कुछ स्टार्टअप्स के साथ भी समझौते कर सकते हैं ताकि अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र को India में भी बढ़ा सके और India के स्टार्टअप्स के साथ नए नए प्रोजेक्टों में भी काम कर सके। जबकि Airbus के अलावा फ्रांस के दूसरे कंपनी भी भारत के इस एयर शो को एक महत्वपूर्ण जरिए के तहत देख रहा है, जिनमें डैसॉल्ट एविएशन के अलावा सैफरॉन जैसे फ्रेंच कंपनी भी शामिल है, जो दुनिया के गिने चुने उन कंपनियों में है जो जेट इंजनों का निर्माण करता है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि पिछले साल फरवरी महीने में आयोजित डिफेंस एग्जीबिशन 2020 मतलब डिफेंस एक्सपो 2020 में जहां पे डीआरडीओ और रॉयल्स रॉयस के बीच में जेट इंजन को लेके एक ज्वाइंट वेंचर हुआ था, तो वहीं पे इस साल सैफरॉन भी भारत के तरफ दो कदम आगे बढ़ा सकता है। वैसे अगर देखें तो ऑफसेट क्लॉज के तहत सैफरॉन के तरफ से भारत के साथ जेट इंजनों को निर्माण करने का बात तो कहा जा चुका है और खबर यह भी है कि भारत और सैफरॉन मिलकर 110 किलो न्यूटन के जेट इंजनों का निर्माण कर सकता है, लेकिन Aero India में इसके ऊपर बड़ा खुलासा होने का भी संभावनाएं हैं। जबकि फ्रांस द्वारा भारत को एडिशनल स्कॉर्पियन सबमरीन और एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों का भी Offer किया जा रहा है, जबकि राफेल के जेट इंजनों को Make in India के तहत भारत में निर्माण करने का बाद भी फ्रांस के तरफ से पिछले साल उठाया गया था। इस साल Aero India को इसीलिए भी ज्यादा महत्व दिया जा रहा है क्योंकि इस साल इसमें कई सारे डिफेंस समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हो सकता है, जिनमें इंडिजीनियस डिफेंस इक्विपमेंटों को आर्म फोर्सेस के लिए खरीदने के अलावा भारत के इंडिजीनियस डिफेंस इक्विपमेंट दूसरे देशों को Offer करने का संभावनाएं भी है। संभावनाएं तो ये भी है कि इंडिजीनियस जो इक्विपमेंट डिस्प्ले किया जा रहा है उसका एक्सपोर्ट वर्जन और एक्सपोर्ट के इरादा के ऊपर भी भारत के द्वारा खुलासा किया जाए। लेकिन इस साल Aero India भारत के लिए इसीलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें अमेरिका, रशिया जैसे देशों के तरफ से अपने बेहतरीन इक्विपमेंटों को भेजने का भी जहां पे बात कहा जा रहा है, तो वहीं पे भारत के कई सारे महत्वपूर्ण डील को हासिल करने के लिए फरवरी महीने में इन देशों के कंपनियों के तरफ से भी बड़े Offer किया जा सकता है। तो दोस्तों, देखना यह है कि फरवरी महीने के पहले हफ्ते में फ्रांस और भारत के डिफेंस रिलेशनशिप और कितना आगे बढ़ता है और दोनों देशों के बीच में और कौन कौन सा महत्वपूर्ण डील के ऊपर हस्ताक्षर होता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।